हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए April 2022 की Love Tarot Reading. तो सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली Tarot Reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन के हिसाब से इस रीडिंग को देखें। तो चलिए जी शुरू करते हैं April 2022 की Love Tarot Reading.
तो चलिए Sagittarius, आप लोगों के लिए देखें कि April 2022 में आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी। तो मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट में आपके partner की एनर्जीज देखेंगे एंड थर्ड सेट में हम देखेंगे कि फाइनली अप्रैल मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं Sagittarius, और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है क्वीन ऑफ कप्स। और देखिए क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड टैरो में कहीं over emotional, over sensitive, over sentimental होने की बात करता है, बहुत एक लविंग केयरिंग एनर्जीज भी महसूस करने की बात करता है। और कुछ ऐसा ही कुछ टाइम से या फिर अप्रैल स्टार्टिंग में आप लोगों के लिए रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए डीपर लेवल के लिए सिंक्रोनिसिटी एंड साइंस का कार्ड कहता है जो भी आप अपने लिए चाह रहे हैं या फिर इस रिलेशनशिप के लिए अपने partner के लिए चाह रहे हैं, उसी से ही रिलेटेड एक्सटर्नली यूनिवर्स आपको क्या साइंस दे रहा है, आप उनको रीड करके उनको ही फॉलो करना चाह रहे हैं या कर रहे हैं, या फिर उसी के हिसाब से आप अपने लिए एक डायरेक्शन डिसाइड करते हुए दिख रहे हैं किसी लेवल पे। और देखिए ये थोड़ा-थोड़ा सबके लिए डिफर कर सकता है। कुछ Sagittarius के लिए हो सकता है कि आप इस रिलेशनशिप को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई नया इंसान आपकी लाइफ में आ रहा है, आपको समझ नहीं आ रहा कि कैसे आप चीज़ों को डील करें, क्या आपका नेक्स्ट स्टेप होना चाहिए। और कुछ के लिए हो सकता है कि इस रिलेशनशिप को किसी लेवल पे एंड करके आप अकेले ही आगे बढ़ना चाह रहे हैं। तो फिर से मैं कहूँगी सबकी डिफरेंट डिज़ायर हो सकती है, डिफरेंट विश हो सकती है, लेकिन जो भी आपकी विश है, जो भी आप चाह रहे हैं, यहाँ पे सिंक्रोनिसिटी एंड साइन का कार्ड कहता है अगेन उसी से ही रिलेटेड जो भी साइंस आपको मिल रहे हैं आप उनको फॉलो करना चाह रहे हैं या कर रहे हैं। जैसे होता है ना कभी-कभी कोई सवाल हमारे माइंड में चल रहा है, और कोई बैनर हम देखते हैं या फिर कोई मूवी का डायलॉग होता है, कोई ऐड होती है या कोई भी चीज़ होती है, हमें ऐसे लगता है कि ये बिल्कुल जो भी सवाल अगेन हमारे माइंड में चल रहा है उसका जवाब है और उसी को ही हम यूनिवर्स की तरफ से एक साइन मान के फॉलो करते हैं। तो फिर से मैं कहूँगी कुछ ऐसा ही आप करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। और देखिए पावर एंड द मैजिशियन दोनों ही कार्ड्स कहीं सेल्फ डिसिप्लिन, सेल्फ कंट्रोल की बात करते हैं। और पीछे अगर किसी भी चीज़ को लेकर आप ओवर इमोशनल हो रहे थे, ओवर सेंटिमेंटल हो रहे थे, तो कहीं मिड अप्रैल में या अप्रैल मंथ में इन्हीं इमोशंस को लेकर बहुत ज़बरदस्त एक अगेन मैं कहूँगी सेल्फ डिसिप्लिन, सेल्फ कंट्रोल रहता हुआ दिख रहा है। या मैं कह सकती हूँ कि इन इमोशंस को आप अपने ऊपर हावी नहीं होने दे रहे हैं। बहुत एक यू नो कंट्रोल के साथ आप चीज़ों को डील करते हुए दिख रहे हैं। और इन द प्रोसेस हो सकता है कि आप थोड़े से मैनिपुलेटिव, थोड़े से डिप्लोमेटिक भी हो रहे हैं, आप थोड़े से डोमिनेटिंग भी हो रहे हैं, आप अपने ही तरीके से चीज़ें करना चाह रहे हैं और बहुत ज़बरदस्त एक कॉन्फिडेंस भी खुद के लिए, इस रिलेशनशिप के लिए या फिर पार्टनर को लेकर रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए यहाँ पे टुगेदर फॉरएवर का कार्ड हमेशा के लिए अपने पार्टनर का साथ चाहने की बात करता है, मैरिज, एंगेजमेंट की बात करता है, लॉन्ग टर्म की बात करता है। और कुछ ऐसा ही आप भी Sagittarius मन ही मन चाहते हुए दिख रहे हैं। और इसी से ही रिलेटेड अगर कोई डिसीजंस आपको लेने हैं, कोई चॉइसेस आपको लेनी है, वो भी आप लेते हुए दिख रहे हैं या फिर लेना चाह रहे हैं। और अगेन इसी से ही रिलेटेड या फिर अदरवाइज भी कुछ चीज़ों को एंड करके अगर एक नई बिगनिंग करनी पड़े तो वो भी आप करना चाह रहे हैं या कर रहे हैं। और अब देखते हैं Sagittarius की आपके पार्टनर की क्या एनर्जीज हैं। तो आपके पार्टनर के लिए देखिए सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं reunion and two of cups. और देखिए टू ऑफ कप्स का कार्ड भी कहीं मैरिज की बात करता है, एंगेजमेंट की बात करता है, लॉन्ग टर्म की बात करता है, हमेशा के लिए साथ चाहने की बात करता है। यानी कि जो कार्ड आप लोगों के लिए यहाँ पर आया टुगेदर फॉरएवर, वो भी कहीं टू ऑफ कप्स का कार्ड कहता है। और कुछ ऐसा ही आपके पार्टनर भी कुछ टाइम से या फिर अप्रैल स्टार्टिंग में चाहते हुए दिख रहे हैं। और नीचे रीयूनियन का कार्ड कहता है कि पीछे अगर आप दोनों के बीच में कुछ भी इश्यूज हुए, मसले हुए या फिर किसी भी तरीके का डिस्टेंस आया, और देखिए ये भी सबके लिए डिफ़र कर सकता है। कुछ के लिए हो सकता है कि ये लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप है, आप डिफरेंट सिटीज़ में रहते हैं, एक दूसरे से बहुत दूर रहते हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि इमोशनल मेंटल लेवल पे कोई डिस्टेंस आया हो। कुछ के लिए हो सकता है कि you know आप लोगों के पीछे लड़ाई हुई हो। कुछ के लिए हो सकता है टेम्प्रेरी या परमानेंट ब्रेकअप हुआ हो। अगेन कुछ भी डिस्टेंस आप दोनों के बीच में आया, आपके पार्टनर कहीं चीज़ों को रिजॉल्व करके आपके साथ रीयूनियन चाहते हुए दिख रहे हैं। वो खुद को इस रिलेशनशिप को एक सेकेंड चांस देना चाह रहे हैं। और यहाँ पे देखिए कुछ Sagittarius के पार्टनर के लिए ये भी हो सकता है कि उनके पास्ट एक्सपीरियंसेस लव रिलेशनशिप्स को लेकर बहुत ग्रेट नहीं हैं और इसीलिए कहीं एक फियर, एक इनसिक्योरिटी वो महसूस कर रहे थे, जिसकी वजह से वो खुल के इस रिलेशनशिप में नहीं आ रहे थे। तो देखिए उस चीज़ को भी कहीं अपने ही एंड पे रिजॉल्व करके पूरी तरीके से इस रिलेशनशिप में आना चाह रहे हैं, खुद को एक सेकंड चांस देना चाह रहे हैं। और फिर से मैं कहूँगी देखिए जनरल रीडिंग है तो थोड़ा थोड़ा यहाँ पर भी सबके लिए डिफ़र करेगा। और देखिए यहाँ पे spirit message I love you and knight of swords के कार्ड्स कहते हैं कि अगेन पास्ट जो भी उनके इश्यूज चल रहे थे, मसले कर, चल रहे थे, उनको रिजॉल्व करके पूरी तरीके से इस रिलेशनशिप में आना चाह रहे हैं और बहुत स्पीड से आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं। कहीं उनकी तरफ से एक्शंस हो सकते हैं, इनिशिएटिव्स हो सकते हैं और जो भी कन्फ्यूजन्स उनके माइंड में थी उनको भी वो क्लियर करना चाह रहे हैं या कर रहे हैं। और देखिए एक सडन चेंजेस उनकी तरफ से रह सकते हैं। वो चीज़ों को बहुत लॉजिकली डील कर रहे हैं, या मैं कह सकती हूँ कि एक प्यार मोहब्बत महसूस कर रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ एक लॉजिकल एनर्जीज भी उनकी तरफ से दिख रही हैं, कहीं एक क्लैरिटी भी उनकी तरफ से दिख रही है। लेकिन देखिए एंड अप्रैल के लिए यहाँ पे time and five of wands के कार्ड्स कहते हैं कि एक कॉन्फ्लिक्टिंग एनर्जीज उनके लिए रह रही हैं। और देखिए जनरल रीडिंग है तो फिर से मैं कहूँगी ये कॉन्फ्लिक्टिंग एनर्जीज सब Sagittarius के पार्टनर के लिए थोड़ा-थोड़ा डिफर कर सकता है। कुछ Sagittarius के पार्टनर के लिए हो सकता है कि कहीं अप्रैल एंड में मन ही मन किसी चीज़ को लेकर एक उलझन, किसी चीज़ को लेकर एक दुविधा वो महसूस कर रहे हैं। कुछ Sagittarius के पार्टनर के लिए हो सकता है कि एक्सटर्नली कुछ चैलेंजेस, कुछ इश्यूज उनको इस रिलेशनशिप की वजह से या फिर अदरवाइज़ अपने पर्सनल लाइफ में किसी चीज़ की वजह से फेस करने पड़ रहे हैं। और देखिए फिर से मैं कहूँगी सबके लिए डिफरेंट कॉन्फ्लिक्टिंग एनर्जीज हो सकती हैं, लेकिन फाइव ऑफ वॉन्ड्स के नीचे टाइम का कार्ड कहता है Sagittarius टाइम बहुत बड़ा एक फैक्टर आपके partner के लिए रह सकता है और ये भी सबके लिए थोड़ा-थोड़ा डिफ़र करेगा। कुछ Sagittarius के partner के लिए हो सकता है कि उनको बहुत जल्दी है नेक्स्ट लेवल पे इस relationship को लेकर जाने की, और Sagittarius आप कहीं थोड़ा सा स्लो चल रहे हैं। कुछ Sagittarius और उनके partner के लिए हो सकता है कि Sagittarius आप बहुत स्पीड से आगे बढ़ना चाह रहे हैं, लेकिन आपके partner कहीं थोड़े से स्लो हैं। हालांकि देखिए आपके partner के लिए नाइट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है, तो यहाँ पे मैं कहूँगी कि आपके partner बहुत स्पीड से आगे बढ़ना चाह रहे हैं और हो सकता है उनकी स्पीड के साथ Sagittarius आपकी स्पीड नहीं मैच कर रही है। और कुछ Sagittarius के partner के लिए हो सकता है कि राइट टाइम का वेट कर रहे हैं चीज़ों को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाने के लिए। तो देखिए जो चीज़ें मेरे माइंड में आई मैंने कहा, लेकिन यहाँ पर ओवरऑल के लिए देखें तो आपके partner की अप्रैल एंड में या अप्रैल मंथ में एक कॉन्फ्लिक्टिंग सी एनर्जीज दिख रही हैं। इसके बावजूद कि उनके मन में एक प्यार मोहब्बत है, इसके बावजूद कि वो इस relationship को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाह रहे हैं। और देखिए फिर से सबके लिए डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, लेकिन टाइम कहीं बहुत बड़ा एक फैक्टर रहता हुआ दिख रहा है। और अब देखते हैं Sagittarius की अप्रैल मंथ में क्या हो रहा है। तो अप्रैल मंथ के लिए देखिए सबसे पहले कार्ड्स मुझे दिख रहे हैं new love and six of pentacles reverse. और देखिए न्यू लव का कार्ड बहुत ही क्लियरली कहता है कि एक नया जोश, नई उमंग, नई फीलिंग्स, नया you know प्यार या फिर किसी भी तरीके का नयापन इस relationship में कुछ टाइम से या अप्रैल स्टार्टिंग में रह रहा है। और देखिए ये भी सबके लिए डिफर कर सकता है क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। कुछ Sagittarius के लिए हो सकता है कि कोई नया इंसान आपकी लाइफ में आ रहा है, और कुछ Sagittarius के लिए हो सकता है कि पुराने relationship में ही नए तरीके से चीज़ें शुरू हो रही हैं या फिर आप दोनों करना चाह रहे हैं। और देखिए इसी से ही रिलेटेड या फिर अदरवाइज़ भी एक गिव एंड टेक आप दोनों के बीच में रह रहा है, लेकिन इन्हीं गिविंग और रिसीविंग वाली एनर्जीज़ में एक बैलेंस नहीं रहता हुआ दिख रहा है, यानी कि आप दोनों में से एक जन ज़्यादा दे रहे हैं और दूसरे जन ज़्यादा ले रहे हैं। और मैंने हमेशा कहा है Sagittarius, जब भी भी रिलेशनशिप्स में गिविंग और रिसीविंग वाली एनर्जीज़ में एक डिसबैलेंस आता है तभी relationship में प्रॉब्लम्स भी आती हैं, क्योंकि जब भी भी हम ज़रूरत से ज़्यादा अपने partner को दे रहे होते हैं इस इंटेंशन के साथ कि हम इस relationship को बेटर करना चाहते हैं, हम किसी भी चीज़ की प्रॉब्लम इस relationship के लिए नहीं चाहते हैं, तो देखिए हमारी इंटेंट बहुत अच्छी होती है।
लेकिन सामने वाले की सिर्फ़ और सिर्फ हमसे एक्सपेक्टेशंस बढ़ रही होती हैं और जब भी भी किसी भी वजह से हम उतना नहीं कर पाते हैं तो फिर उन्हें प्रॉब्लम होती है और रिलेशनशिप में फिर इश्यूज़ होने शुरू हो जाते हैं। और ऐसे ही जब हमारे पार्टनर हमारे साथ बहुत ज़्यादा कर रहे होते हैं तो उनकी एक्सपेक्टेशंस हमसे बढ़ रही होती हैं और जब हम उतना नहीं उनको दे पाते हैं या फिर उस तरीके का रिस्पॉन्स हम नहीं दे पाते हैं तब कहीं you know again मैं कहूँगी इश्यूज़ और मसले होने शुरू होते हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट है अगेन मैं कहूँगी Sagittarius कि इन गिविंग एंड रिसीविंग वाली एनर्जीज़ में आप एक बैलेंस ज़रूर लेकर आएँ। और देखिए यहाँ पर nine of wands and fondness के कार्ड्स कहते हैं कि आप दोनों ही एक दूसरे के लिए बहुत एक प्यार मोहब्बत महसूस कर रहे हैं, बहुत एक अट्रैक्शन है, बहुत एक you know liking है, लेकिन शायद आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक बहुत इम्पल्सिव नहीं होना चाह रहे हैं, चीज़ों में जल्दबाजी नहीं करना चाह रहे हैं। और फिर से मैं कहूँगी ये आप दोनों में से किसी की भी एनर्जीज हो सकती हैं, लेकिन आपकी ज़्यादा दिख रही हैं क्योंकि आपके पार्टनर के लिए यहाँ पे नाइट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है, तो हो सकता है कि वो कुछ चीज़ों को लेकर इम्पल्सिव हो रहे हैं। लेकिन Sagittarius आप बहुत ही सब्र, बहुत ही पेशेंस के साथ चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। और देखिए इसीलिए शायद एक फियर, एक इनसिक्योरिटी भी इस रिलेशनशिप में रह रही है। और इसीलिए अगेन मैं कहूँगी आप दोनों में से किसी एक को ऐसा लग सकता है कि भाई इतने एफर्ट करने के बावजूद भी उस तरीके का रिस्पॉन्स या फिर उस तरीके का रिज़ल्ट नहीं मिल रहा है, और इसी वजह से एक थकावट भी आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक महसूस कर सकते हैं। और देखिए एंड अप्रैल के लिए यहाँ पे surrender and eight of wands reverse के कार्ड्स कहते हैं कि अगेन देखिए बहुत एक आप दोनों के बीच में लविंग केयरिंग एनर्जीज रह रही हैं। इस कार्ड में भी देखिए लिखा हुआ है all of me loves all of you, तो बहुत एक you know एक दूसरे को सरेंडर करते हुए दिख रहे हैं, बहुत एक दूसरे के लिए लव केयर महसूस करते हुए दिख रहे हैं और बहुत स्पीड से आगे भी आप दोनों या फिर आप दोनों में से कोई एक बढ़ना चाह रहे हैं, चीज़ों को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाह रहे हैं, लेकिन उतनी स्पीड नहीं रहती हुई दिख रही है, चीज़ें थोड़ी सी स्लो जाती हुई दिख रही हैं। और यहाँ पे मैं आपको यही कहूँगी Sagittarius, slow and steady wins the race. चीज़ें स्लो जा रही हैं डजेंट मैटर, लेकिन चीज़ें सही डायरेक्शन में जा रही हैं, इसका ख्याल रखना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो ये था Sagittarius आप लोगों के लिए अप्रैल 2022 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।